गुड मानिंग स्टूडेंट पिछले लेक्चर में हम लोगों ने डिसकस किया था जैनेटिक कोड और उसके प्रोपर्टी के बारे में तो सबसे पहले हम लोगों ने देखा था कि जैनेटिक कोड जो होगा वो triflet होगा हम लोगों ने देखा ये total codon जो है वो 64 होते हैं उसमें से 3 stop codon और बाकी सब जो है वो amino acid को decode करता है आनि 61 codon amino acid के लिए और 3 codon stop codon कहलाता है उसके बाद हम लोगों ने देखा था कि genetic code की संख्या ज्यादा है और amino acid की संख्या कम होती है 20 तो एक code एक ही amino acid को decode करेगा जिसके कारण उस code को हम लोग बोलते हैं क्या कि code जो होते हैं वो unambiguous होते हैं and हम लोगों ने देखा कि one amino acid जो है वो उसके more than one code होते हैं इसलिए हम लोगों ने उसको degeneracy बुला उके उसकी बाद हम लोगों ने देखा क्या कि code जो है वो universal होता है सिर्फ proto-jowar, mitochondria को छोड़के और हम लोगों ने देखा कि AUG code जो है उसका double function है वो initiator code on B कहलाता है और वो methanoin को भी decode करता है तो इतना genetic code के बारे में हम लोगों ने discuss किया था पिछले class में आज हम लोग discuss करेंगे कि हम लोग genetic code लिखाएंगे कैसे तो genetic code लिखने का एक तरीका होता है हम लोग जो है उस तरीके की बात करेंगे कि genetic code कैसे लिखा जाता है तो genetic code लिखने का तरीका जो है हम लोग आज देखेंगे जनेटिक कोड की संख्या टोटल जो है वो कितनी 64 64 हर एक हम लोग जो बॉक्स बनाएंगे तो 64 नहीं हम लोग 16 बॉक्स बनाएंगे और हर एक बॉक्स में हम लोग 4 कोड को denote करेंगे तो टोटल जो है हमारा 64 कोड बन जाएगा टोटल जो है वो हम लोग को 64 कोड बनाना है तो उसके लिए हम लोग जो है वो क्या करेंगे उसके लिए हम लोगों ने जो है वो 16 बॉक्स को बना दिया ठीक है अब हम लोग क्या करेंगे देखते हैं कि nitrogenous base की संख्या जो है वो 4 होती है हाना RNA में nitrogenous base की संख्या 4 है उससे पारले हम लोग देखते हैं कि इधर वाले को हम लोग देखते हैं position first इसको बोलते हैं first position इधर वाले को बोलते हैं यहां से यहां तक जो जाएगा इसको बोलते हैं second position और इसको हम लोग लिखाएंगे इधार वाले को ठर्ड पोजिशन पर ठीक है अब लोग नाइट्रोजेनस बेस कौनकौन लिखाएंगे कौनकौन नाइट्रोजेनस बेस प्रोटीन के फार्मेशन के लिए रिस्पोंसिबल होता है है इसको देखते हैं ओके तो सबसे पहले यू सी ए जी ठीक है यू सी ए जी यह हमारा जो है वो कौन है एट यू फोर युरासे सी फोर साइटोसाइन ए फोर एडेनीन और जी फोर वानीन यू सी ए जी यू सी ए जी यू सी ए जी ठीक है अब हम लोग जो है बॉक्स नमबर वन पे आते हैं तो फर्स्ट पोजिशन में क्या है U, सकेंड पोजिशन में भी क्या है U, और थर्ट पोजिशन पे भी क्या है U, तो पहला कोड जो हमारा है वो ट्रिपल U, फिर फर्स्ट पोजिशन पे क्या है U, सकेंड पोजिशन पे भी U, और वहां पे थर्ट पोजिशन पे हम लोग देख ये चार कोड वना, ठीक है? फिर यहां फे फर्स्ट पोजिशन पे C, सकेंड पोजिशन पे U, थर्ड पोजिशन पे U, C, U, C, C, U, G, और C, U, SORRY, C, U, A, और C, U, J. उसके बाद A, U, A, U, A, U, और A, U लिखे और U, C, A, J, हम लोगे सीधा जो है, सौट तरीके से लिखने के लिए, तो जैसे G, सकेंड पोजिशन पे U है, थर्ड पोजिशन पे U, G, U, C, G, U, A, G, U, G. ठीके हम लोगे देखे तो यहां भी यह दोनों A, U, G, और G, U, G, यह दोनों इनिसियेटर कॉड़ों का काम करता है, ठीके है, उसके बाद जो है, हम लोगे यहां देखें, सकेंड बॉक्स पे आजाए, तो फर्स्ट पोजिशन पे U, सकेंड पोजिशन पे C, स्थर्ड C, C, U, C, A, और U, C, G, यहां पे भी U, C, sorry, यहां पे फर्स्ट पोजिशन पे क्या है, C है, तो C, C, U, C, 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 G, यहां पे A, C, U, A, C, A, G, यहाँ पर जी सी यू जी सी सी जी सी ए और जी सी जी ठीक है उसी तरह यहाँ पर आ जाए तो यहाँ पर भी यू ए कि यू यू ए सी यू ए ए भर यू ए जी सी आपर यू यू यहां पर जाएगा फर्स्ट पॉष्सल पर सी ए यू उसी ए सी C-A-A और C-A-G यहाँ पर हो जाएगा A-A-U A-A-C A-A-A और A-A-G ठीक है? यहाँ पर क्या हो जाएगा G-A-U G-A-C G-A-A यहाँ पर क्या हो जाएगा U-G-A U-G-C U-G-U U-G-A U-G-G यहाँ पर हो जाएगा C-G-U C-G-C C-G-A C-G-G यहाँ पर हो जाएगा A-G-U A-G-C A-G-A A-G-G यहाँ पर जाएगा G-G-U G-G-C G-G-A A-G-G-C तो टूटल जो है हम लोगोंने कितने कॉड़ोन को देख लिया 64 कॉड़ोन ठीक है उसमें से हम लोग देखते है क्या कि U-A-A U-A-G और U-G-A हाना एक दो और एक यह तीन यह दोनों जो है वो stop कॉड़ोन stop यह भी क्या हो जाएगा stop कॉड़ोन यह क्या है यह तो है मिथियोनन को डिकोड करेगा इसको हम लोग इनिसियेटर कॉड़ोन बोलते है तो यहां से हम लोग चाहे तो यह हर एक कोड को अगर देखे तो यह किसी ना किसी अमिनोसिट को डिकोड करता है जैसे अगर हम लोग देखे कि यह दोनों कोड जो है वो होता है किसके लिए फिनायन अननिकर यह दोनों कोड जो होता है वो होता है किसके लिए ये दोनों नहीं ये दो और इधर से भी चार तो ये लीवसिन के लिए होता है किसके लिए ये पूरा यहां तक यहां लीवसिन के लिए होता है ठीक है लीवसिन नाम के code को decode करता है उसके बाद ये तीनों जो है स्री ये नहीं AUG कोड निचे है AUG ये तो मिथ्यों नोइन के लिए हो गया इनिसियेटर कोड़ोन प्लास मिथ्यों नोइन के लिए लेकिन अगर इस कोड़ोन के बाद करें तो ये तीनों के लिए ILE Iso Lipsin के लिए होता है ठीके? उसके बाद उसके निचे जो चारो कोड हम लोग देखे थे ये चारो, ये इनिसियेटर कोड़ोन ये सब किसके लिए? वैलीन के लिए है ठीके? तो ये डिफरेंट एमिनोसीड को डिकोड करता है, उसके बाद हम लोग देखे तो ये इस बॉक्स में जितने भी है उस सेरीन के लिए होता है किसके लिए होता है? सेरीन के लिए हाँ ना? सेरीन भी एक एमिनो इसिड है उसके लिए और उसके निचे जो है हम लोग देखते है चारो का चारो जो प्रोलीन के लिए होता है ये किसके लिए होता है? प्रोलीन देखते है क्या कि उसके निचे जो है वो एलानीन के लिए होता है यह चारो जो है वो किसके लिए है एलानीन के लिए है हाना उसके बाद उसमें तो दो गहम लोग देखते हैं स्टॉप कॉर्णन है लेकिन दो जो है वो ट्रिप्टोफॉन के लिए है हाना यह किसके लिए है ये दोनों जो है TRY, ट्रिक्टोफन के लिए है, उसके बाद जो है, दो गों जो है, वो क्या आपका stop cordon है, और फिर उसके निचे दो, जो है, वो histatin के लिए है, और ये दो जो है, वो CAA और CAG, तो CAA और CAG जो है, वो glycine के लिए, GLN के लिए है, ठीक है? उसके बाद हम लोग देखते है क्या, कि उसके लिचे जो बॉक्स है, उसमें दो जो है, वो पारा जिन के लिए है, ASN है, और दो जो है, Lys के लिए, एसे हैं लोग याद तो रखना बहुत मुस्किल है सबको, लेकिन हम लोग याद कर सकते हैं, तो 4-5 कोड़ोन याद रखना रख सकते हैं मतलब। और उसके बाद हम लोग देखते हैं कि 4 जो है वो asparatic acid और glutemic acid के लिए है यह asp asparatic acid और यह glu glutemic acid के लिए है हाना G, A, G code हम लोग सिकल से अनिमिया में भी देखे थे उसके बाद U, G, U जो है और U, G, C जो है वो पुर्णा लाइसिंस के लिए आ जाता है किसके लिए? लाइसिंस के लिए उसके बाद U, G, A जो है वो stop codon है और उसके बाद ये जो है वो tryptophone के लिए है T, R, P, tryptophone के लिए है उसके बाद जो है हम लोग देखते है क्या? कि जो चार code है वो हमारा arginine के लिए है ये चारों जो है वो किसके लिए है? arginine के लिए ये आरजी और ये दो जो है वो serine के लिए है और ये दो पुना आरे जिनीन के लिए है और ये उसके बाद जो है ओलास्ट का जो कोड है वो हमारा glycine के लिए होता है यह चारू किसके लिए है glycine के लिए है तो यह total जो amino acid हुए हना total genetic code हुए यह total genetic code और इसको हम लोग यह code जो है वो किसको decode करता amino acid को वो इस तरीके से amino acid को decode करता है यह mRNA के उपर मिलेगा और इन सारे code को read करेगा icon tRNA और उसके अनुसार जो है वो protein का synthesis होता है तो यह आप लोग देख लिए अब इसके आगे हम लोग जो है discuss करते हैं हाना genetic code यहीं पर खत्म होता है ठीके और हम लोग जो है वो discuss करते हैं next topic प्रप्पिक हम लोग जो है वो अब discuss करेंगे नया topic translation okay translation तो translation क्या है हम लोग बोलते हैं biosynthesis of protein biosynthesis of protein हाना translation हम लोग देखें ते central domo process में कि translation वो process है जिसमें protein का synthesis होता है तो हम लोग बोल दिये क्या translation means biosynthesis of protein okay हम लोग देखते हैं क्या है कि the process in which हम लोग देखते हैं क्या है कि the process the process in which the process in which coded information information coded information जो coded फोर्म में फोर्म में information रहता है हाना coded information brought by mRNA brought by mRNA from DNA ठीक है कहां से आता है यह mRNA के पास DNA से आता है इचेंज इन्टू इज चेंज इन्टू पॉली पेप्टाइड पॉली पेप्टाइड चेंड किस में चेंज कर जाता पॉली पेप्टाइड चेंड में और आप देखोगे कि यह जो पॉली पेप्टाइड है इसी पॉली पेप्टाइड को हम लोग क्या बोलते है पॉली पेप्टाइड चेंड एमिनो इसीड से बनता है और इसी को हम लोग बोलते हैं क्या प्रोटीन पॉलिफेप्टाइट चेल क्या कहलाता है जो किससे बनता है एमिनो इसीड से बनता है तो हम लोग देखते हैं क्या कि जो गोड़ मिशन इसके पास होता है mRNA के पास ब्राउट बाय mRNA from DNA कहा से लाता है यह DNA से वो change कर जाता है किसमें तो protein के form में वो change कर जाता है यह polypeptide के form में change कर जाता है हम लोग देखते हैं the sequence of amino acid the sequence of amino acid the sequence of amino acid जो amino acid का sequence होता है हाना in protein amino acid in polypeptide chain polypeptide chain is similar वो किसके similar होगा तो वो similar होगा जो coded information रहता है mRNA के उपर उससे sequence of codon similar to sequence of codon on mRNA जो mRNA के उपर जो sequence होता है हाना उससे यह match करता है हम लोग देखते हैं पर जाखते हैं इन बोध प्रोकेरियोटिक सेल एंड यूकेरियोटिक सेल दोनों में प्रोकेरियोटिक सेल में भी और यूकेरियोटिक सेल में भी होता है हमलों लिखतें कि in eukaryotic cell in eukaryotic cell किसमे eukaryotic cell में in eukaryotic cell translation translation also take part in also take part in mitochondria and chloroplast ठीक है यह जो है mitochondria और chloroplast दोनों में होता है eukaryotic cell में translation जो है वो mitochondria और chloroplast दोनों में होता है ठीक है तो यह था translation जिसमें हम लोग देखते हैं biosynthesis of protein कि protein का biosynthesis कैसे होता है हम लोग जो है वो देखे क्या कि जैसा ही code mRNA के उपर रहेगा जैसे अगर एक example के तोर पर हम लोग देखे है तो मान लिजे यह mRNA है और यहाँ पर जो है वो जिस तरह का code दिया हुआ रहेगा जिस तरह का code यहाँ पर दिया हुआ रहेगा इसी code को read करके इसी के अनुसार amino acid जो है आपस में arrange करता है तो यह इसके निचे यहाँ के code का arrange करेगा उसके निचे इसके निचे इसका इसके निचे उसका तो जैस तरह से code यहाँ पर दिखेगा आपको mRNA के उपर उसी तरह का जो है वो sequence होगा polypeptide का किसके polypeptide chain में amino acid का आनि protein में amino acid का routines जो बनते हैं वो amino acid के sequence से बनते हैं ठीक है अब हम लोग देखते हैं कि requirement of transcription sorry translation क्यों कौन से element की requirement होती है translation में तो हम लोग देखते हैं क्या सबसे पहला जो requirement है हम लोग heading डालते है requirement of translation requirement of translation requirement of translation तो requirement यह होता है translation का वो सबसे पहला होता है ribozyome का क्योंकि यही वो और्गनिल्स है या वही वो पाठ है जहाँ पे protein का synthesis होगा दूसरा amino acid amino acid amino acid वो इससे protein बनता है तिसरा mRNA messenger RNA इसी के पास message होता है जिसके अमसार amino acid अटेच करता है और tRNA इसको बोलते है transfer RNA जो amino acid को ribozyome तक लेकर के जाए गा उसके बाद है कि और किसका amino amino acyl tRNA synthetase tRNA synthetase और उसके बाद जोरत पड़ता है तो किसका magnesium ion का ठीक है जो large subinit और small subinit को जोडने का काम करता है ठीक है तो ये सब molecules क्या सकता होती है किसके लिए protein kris synthesis के लिए इसमें सबसे simple हम लोग सबसे पहले दिखते है किसका ribozyome का तो ribozyome क्या है हम लोग बोलते है it is an important it is an important membrane important membrane-less membrane-less part of cell actual में ribozyome जो है उसमें कोई जो है वो मेंबरेन से घिरावा पार्ट नहीं होता है इसलिए इसको हम लोग बोलते है क्या membrane-less part of cell और हम लोग देखते है क्या क्योर पार्ट के राइबो जोम्स ऐसाना राइबो जोम्स यी दो पार्ट से बना हुआ है एक को बोलते हैं हैं लोग लार्ज शयूनिट और भो बोलते हैं इस वोल्स अनुट्रैं हैं आले small subunit ठीक है तो small subunit मैं हम लोग क्या आ रखते है having area for attachment having area for attachment to capping side of mRNA capping site of mRNA capping site of mRNA से यह attach करता है कौन small subunit है दूसरा है large subunit तो आप देखोंगे having three site इसके पास तीन site होता है पहला acceptor site इसको बोलते है a site दूसरा है promoter site इसको बोलते हैं पी site और तिसरा को बोलते है तर्मिनेटर site इसको बोलते है क्या टी site ठीक है तो यह तीन site जो है वो large subunit में होता है और small subunit सिर्फ और सिर्फ जाकर के किस से तो राइबोजॉम से attach कर जाता है ठीक है तो यह हमारा राइबोजॉम का structure हुआ मतलब यह राइबोजॉम हुआ हाना जो की जो भाग लिता है किसमें प्रोटिन के synthesis हम लोग पढ़े थे बीसो एम्मिनोसिट का नाम अभी genetic code में भी देखे 20 एम्मिनोसिट ठीक है यह एम्मिनोसिट जो है वो इन्भाल्व होगा किसमें प्रोटिन के synthesis में और फिर आजाता है क्या mRNA और tRNA तो हम लोग क्या देखे कि प्रोटिन के formation प्रोटिन का बनना और RNA से प्रोटिन का बनना translation process कहलाता है और यह बहुत ही जो है वो important process है जो हमारे body के cytoplasm में होता है और cell के cytoplasm में होता है हना with the help of different molecules यह function perform होता है तो आज के lecture में हम लोग इतना ही देखते हैं अगला जो लेक्चर होगा हमारा उसमें हम लोग discuss करेंगे tRNA और mRNA के बारे में उसके बाद हम लोग देखें के a step involved in trans lesson ओके तो आज के lecture में इतना ही thank you